Today we are going to attend a new topic of biotechnology and its application. यानी इसके एप्लीकेशन से ही हम बात कर रहे हैं, biotechnology के एप्लीकेशन से ही हम बात कर रहे हैं कि भाई इनका अनुप्रयोग कहाँ कहाँ हो रहा है। तो कल कुछ बातें हमने जान ली इसके एप्लीकेशन में, जैसे कृषि के क्षेत्र में होता है, ठीक है। एक दो हमने बीटी कॉटन के बारे में पढ़ा था, ठीक है, और इनकॉग्निसिया के बारे में जाना था, आरएनए अंतर्क्षेप विधि के बारे में जाना था, ठीक है। तो अभी के लिए हम आगे और चलते हैं कि biotechnology से और किन चीज़ों में सुधार किया गया और किस तरीके से उनको मानव के लिए प्रयुक्त किया गया उपयोगी पदार्थ के लिए। तो यहाँ पर अगर आप देखते हो तो हिरुडीन का निर्माण एक टॉपिक लिख रखा है। क्या लिख रखा है? हिरुडीन। हिरुडीन जो होता है वो एक प्रकार का रक्त स्कंदित पदार्थ होता है। क्या होता है? रक्त स्कंदित पदार्थ होता है। तो रक्त स्कंदन पदार्थ की जब मेडिकल क्षेत्र में रिक्वायर होती है तो इसके लिए क्या किया गया कि हिरुडीन जो है नेचुरल रूप से जो जोंक होता है उसकी लार में पाया जाता है। क्लियर? कहाँ पाया जाता है? उसकी लार में पाया जाता है, ठीक है। तो हाँ, क्या किया biotechnology से जुड़े हुए अनुसंधान केंद्रों ने इस चीज़ को कैसे प्रयुक्त किया कि जोंक की लार में जो हिरुडीन होता है उसका जीन निकाल लिया। क्या निकाल लिया? और एक प्लांट है ब्रेसिका नेपस, क्या नाम है? ब्रेसिका नेपस। इस प्लांट के अंदर उस जीन को ट्रांसफर कर दिया। किसको? हिरुडीन निर्माण के जीन को इसमें ट्रांसफर कर दिया बाई टीआई प्लाज्मिड। किसके जरिए? और इनसे प्राप्त जो सीड हुए उनमें उनको संशोधित करके उनसे क्या निकाला गया? हिरुडीन निकाल लिया गया। यानी ब्रेसिका नेपस के अंदर जोंक की लार में पाया जाने वाले हिरुडीन का जीन डाला गया biotechnology के जरिए और इससे प्राप्त बीजों में हिरुडीन उनको मिल गया, ठीक है। और ऐसा करने के लिए इस ट्रांसजेनिक प्लांट का उपयोग किया गया। ट्रांसजेनिक प्लांट जो होते हैं वो बनाए जाते हैं एक तरीके से ताकि वो हर चीज़ को सहन कर ले, यानी उनके जीनोम के अंदर एक अतिरिक्त जीन डालकर कुछ बना दिया जाता है, उनको ट्रांसजेनिक प्लांट या ट्रांसजेनिक एनिमल कहा जाता है। जैसे नॉर्मल प्लांट है तंबाकू, और उसको हस्त कौशल द्वारा क्या बना दिया गया? ट्रांसजेनिक। क्या बना दिया गया?
तो ये जो बात आपकी ब्रेसिका नेपस की है, तो बात क्लियर है कि ब्रेसिका नेपस एक प्लांट है और जोंक से निकलने, लार से निकलने वाला हिरुडीन पदार्थ का जीन उस ब्रेसिका नेपस में डाल दिया गया बाई टीआई प्लाज्मिड। किसके जरिए? टीआई प्लाज्मिड जो होता है वो एग्रोबैक्टीरियम टूमीफेसियंस का होता है। किसका होता है? एग्रोबैक्टीरियम टूमीफेसियंस के टीआई प्लाज्मिड को वाहक के रूप में इस्तेमाल किया गया और हिरुडीन का जीन जोड़कर उसको ब्रेसिका नेपस में डाल दिया गया। अब जो बीज जो निकले ऑब्वियसली है उनके अंदर हिरुडीन की मात्रा रहेगी और एक प्रकार से देखा जाए तो हिरुडीन उनको प्राप्त होने लग गया। और हिरुडीन का जो काम होता है वो रक्त का स्कंदन करना, क्या है? ठीक है, तो ये बात समझ में आ गई, क्लियर हुई ये बात। चलें आगे। वायरस प्रतिरोधी पादप प्राप्त करना, ठीक है। देखो इस चीज को थोड़ा समझो। आपने टीकाकरण के बारे में कभी जाना? टीकाकरण में क्या होता है, उसी वायरस को बॉडी के अंदर निष्क्रिय रूप से डाल दिया जाता है, एक तरीके से मृत अवस्था में, ताकि उसके लिए एंटीबॉडी बन जाए।
मृत अवस्था में डाला
इसके लिए क्या बन जाए? ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, जैसे वायरस प्रतिरोधी पादप बनाने हैं तो biotechnology के जरिए, जैसे मान लो टीएमवी वायरस है, तो वायरस की स्ट्रक्चर कुछ ऐसी होती है, तो ये बाहर का जो आवरण होता है इसको प्रोटीन का आवरण कहते हैं। किसका? और अंदर इसके न्यूक्लिक एसिड है। इस प्रोटीन के आवरण का छोटा टुकड़ा यानी इसका जीन लेकर प्लांट में एग्रोबैक्टीरियम टूमीफेसियंस के जरिए भेज दिया गया। छोटा सा टुकड़ा, ज्यादा नहीं लिया गया, छोटा सा जीन जो उसको नुकसान नहीं पहुंचाए, और लेकर इसमें ट्रांसफर कर दिया गया। जैसे इसमें ट्रांसफर किया गया तो इस प्लांट के अंदर इंटरफेरॉन बनने स्टार्ट हो गए। क्या बनने स्टार्ट हो गए? इंटरफेरॉन एक प्रकार से संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करने की एक, एक तरीका है जीव के पास, यानी कहा जाए तो एक प्रोटीन का समूह बनने लग गया उसके पास। तो वो इंटरफेरॉन जैसे ही बना तो उसने उस वायरस को खुद ब खुद मार दिया और अपनी सुरक्षा कर ली। क्लियर? तो आप वायरस प्रतिरोधी पादप में क्या समझाओगे? आप ये बताओगे कि biotechnology के जरिए जैसे टीएमवी वायरस है उसका प्रोटीन भाग का जो जीन लेकर हम प्लांट में डाल देते हैं और उस प्लांट में इंटरफेरॉन उत्पन्न हो जाते हैं, जिसके कारण वो इंटरफेरॉन खुद ही उस वायरस, आने वाले वायरस को, इसको नहीं, बाहर से कोई वायरस आता है, जैसे टीएमवी पूरा उसके अंदर आ गया तो उसको पूरे को ही मार देंगे। क्लियर आई बात समझ में? ठीक। जीवाणु प्रतिरोधी पादप, देखो पहले ब्रेसिका नेपस पे बात की, फिर विषाणु प्रतिरोधी पादप पे बात की, अब जीवाणु प्रतिरोधी पादप पर बात कर रहे हैं। तो ये भी चीज biotechnology से संभव हो पाई। इसमें तंबाकू को ट्रांसजेनिक प्लांट बनाया गया और इसके अंदर एसिटिल ट्रांसफरेज एंजाइम डाला गया। क्या डाला गया? Acetyl transferase enzyme. और ये आप जानते हो अगर डाला जाएगा तो कौन सी तकनीक द्वारा डाला जाएगा? वही वाहक के साथ जोड़ो और उसको भेज दो, ट्रांसफरेज एंजाइम का जीन, ठीक है, किस में डाल दिया गया? इस तंबाकू के पादप में। अब तंबाकू में एक रोग होता है जिसको कहते हैं वन्य आग, एक तरीके से पौधा जलने लग जाता है, क्या कहते हैं? वन्य आग। और ये वन्य आग उत्पन्न करता है सुडोमोनास सिरंगी जीवाणु। कौन करता है भाई? आपको बात ये याद रखनी है कि तंबाकू के अंदर सुडोमोनास सिरंगी द्वारा वन्य आग रोग होता है। कौन सा? लेकिन यदि तंबाकू के पादप में हम biotechnology के जरिए एसिटिल ट्रांसफरेज एंजाइम डाल देंगे तो ये एसिटिल ट्रांसफरेज एंजाइम सुडोमोनास सिरंगी को वन्य आग रोग उत्पन्न नहीं करने देगा, सुडोमोनास सिरंगी को मार देगा, ये एंजाइम प्रभाव निष्क्रिय कर देगा। तो बढ़िया बात है ना, बार बार में दवा छिड़कने से तो बेटर है कि हम ऐसे बीज तैयार कर ले तंबाकू के जिनके अंदर सबके अंदर क्या है, एसिटिल ट्रांसफरेज एंजाइम। फिर जहाँ पे जो भी पौधा उगेगा उस पर सुडोमोनास सिरंगी का कोई प्रभाव नहीं होगा। सुडोमोनास सिरंगी एक प्रकार का जीवाणु है। क्या है? क्लियर आई बात समझ में? आगे चले तो फ्लेवर सावर टोमेटो। सामान्यतः क्या होता है कि जो टमाटर होता है ना, वो एक दिन भी मुश्किल से टिक पाता है, दूसरे दिन शाम तक तो वो खराब हो जाता है। कच्चे की बात अलग है, आप पक्के प्लांट की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी जो कोशिका भित्ति है वो डिग्रेड होने लग जाती है और वो खराब हो जाता है। तो खराब होने से बचाने के लिए, क्योंकि किसानों को इनसे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, तो इस चीज़ से बचाने के लिए अनुसंधान क्षेत्र में क्या किया गया कि ये एक प्रकार का एंजाइम है भाई, पॉलीग्लैक्टुरोनेज। क्या नाम है? पॉलीग्लैक्टुरोनेज। क्या बोलोगे? पॉलीग्लैक्टुरोनेज। ये जो एंजाइम है ये किसी भी, जैसे टमाटर की बात कर रहे हैं तो टमाटर की फल भित्ति को डिग्रेड कर देता है अंदर से, यानी विघटित कर देता है, जिसके कारण टमाटर पूरा सड़ जाता है और खराब हो जाता है। तो biotechnology के जरिए इसको निष्क्रिय करने के लिए बाहर से कुछ भेज दिया गया, कोई भी जीन वगैरह, कोई भी एंजाइम वगैरह। तो अब इस पॉलीग्लैक्टुरोनेज एंजाइम को यदि कम कर दिया जाए तो वो जो फल है उसकी भित्ति विघटित नहीं होगी, और ऐसी कंडीशन में जो टमाटर है वो तीन चार दिन, पाँच दिन, छः दिन तक आराम से निकल जाएगा। ये फ्लेवर सावर इसलिए कहा जाता है। दूसरी अगर बात की जाए तो ये ऐसे टमाटर होते हैं, अगर आप इनको दीवार पे मारोगे तो आपके पास वापस आ जाएंगे बाउंस करके। ठीक है, क्लियर। वैसे ये नहीं कि खाए नहीं जाएंगे सर, गेंद ही बना के दे दी क्या, खाए भी जाए, खराब नहीं होते। ठीक है, क्लियर बात। गोल्डन राइस, गोल्डन राइस इनको इसलिए कहा गया है क्योंकि जो चावल है उसका जो कलर है वो थोड़ा येलो हो जाता है। कैसा हो जाता है? इसलिए गोल्डन राइस कहा गया है। ठीक है, चावल की अगर आप बात करो तो चावल में स्टार्च मिलता है, विटामिन ए तो कहीं नहीं मिलता उसमें। अब आपको चावल से, अब जैसे जिन राज्यों में चावल ज्यादा खाया जाता है तो उनका मुख्य भोजन ही क्या है? चावल। तो विटामिन ए का सोर्स लेते ही नहीं, ऐसे उनमें विटामिन ए से होने वाले रोग जैसे रतौंधी रोग हो गया, उससे उनको दिक्कत आने लग जाती है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए क्या किया गया कि चावल के अंदर बीटा कैरोटीन का जीन डाल दिया गया। किसका? और ये बीटा कैरोटीन का जो जीन है डेफोडिल पादप से निकाला गया। डेफोडिल पादप एक शीतोष्ण पादप है जो ठंडे इलाकों में पाया जाता है। इससे बीटा कैरोटीन का जीन निकाला गया। एग्रोबैक्टीरियम टूमीफेशियंस के टीआई प्लाज्मिड के सहारे इस बीटा कैरोटीन को इससे तो निकाला गया और चावल के अंदर डाल दिया गया। अब चावल के अंदर भी क्या बन गया? बीटा कैरोटीन, जिससे उसमें किसकी मात्रा आने लग गई? विटामिन। और बीटा कैरोटीन के कारण इसका रंग कैसे होने लग गया? येलो कलर, इसलिए इसको गोल्डन राइस कहा गया। क्या कहा गया? वापस से सुनो बात को ध्यान से कि वही डेफोडिल प्लांट से बीटा कैरोटीन का जीन निकाला गया। किससे?
और चावल के अंदर डाल दिया गया। जैसे उसके अंदर डाला तो उसमें विटामिन ए की मात्रा बढ़ गई और इस प्रकार से, और वो कलर में कैसे हो गए उनके बीज, थोड़े येलो कलर के, तो इसलिए इनको गोल्डन राइस कहा गया। गोल्डन राइस वो हैं जो येलो कलर के हैं तथा उनमें विटामिन ए की भरपूर मात्रा होती है। सामान्य चावल में आपको विटामिन ए की मात्रा नहीं मिलती, ठीक है। अब है जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। भाई इंसुलिन की अगर हम बात करें, इंसुलिन इंसुलिन जो है आप सब जानते हो, इन इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है जो अग्नाशय ग्रंथि से निकलता है और ब्लड के अंदर शर्करा के लेवल को कम करके रखता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज करता है। क्या करता है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में चेंज करता है, ठीक है। अब जिसकी बॉडी में इंसुलिन बनना बंद हो गया तो उसमें ग्लूकोज ग्लाइकोजन में चेंज नहीं होगी और ब्लड के अंदर ग्लूकोज ज्यादा हो जाएगी। ऐसी कंडीशन में उसके जो रोग हो जाता है उसको हम कहते हैं मधुमेह रोग। शुरुआत में क्या किया जाता था कि जानवरों की चर्बी से, सुअर है, गाय है, इनके अग्नाशय से, इनके अग्नाशय से इंसुलिन प्राप्त किया जाता था। क्या? और वो डायरेक्ट किसके अंदर डाला जाता था? ह्यूमन के अंदर। ऐसी कंडीशन में उनमें इंसुलिन बढ़े या नहीं बढ़े वो बात तो अलग हो गई, लेकिन उनका एकदम से बाहर से इंसुलिन डायरेक्ट निकाल के देने से उनमें एलर्जी रोग होने लग गए। ये तो आप भी जानते हो, आपकी बॉडी जो है बाह्य कारकों के प्रति अति संवेदनशील होती है। एकदम से बाहर से कोई परागकण आ गया, धूल आ गई, कुछ आ गया, तो शरीर बॉडी जो होती है एलर्जी दिखाना स्टार्ट कर देती है। किसी किसी के खाने से भी एलर्जी होती है, जैसे किसी को दाल से एलर्जी है, किसी को गेहूं ग्लूटेन से एलर्जी होती है, वो गेहूं की रोटियां नहीं खाता है, बाजरे की रोटियां खाता है, जौ की रोटियां खाता है। किसी को बाजरे की रोटियों से एलर्जी हो जाती है, किसी को दाल से, किसी को मछली से, किसी को अंडे से एलर्जी हो जाती है, ठीक है, किसी को दूध से एलर्जी है, है ना, क्लियर। तो इंसुलिन बाहर से दिया जा रहा है और इंसुलिन आप जानते हो प्योर प्रोटीन होता है अपने आप में, तो एकदम से इतना प्रोटीन डायरेक्ट दे दिया जाए तो हो सकता है उनमें एलर्जी की संभावना हो। तो एलर्जी से मरने लग गए, तो भाई इस चीज़ को बंद किया गया कि ऐसे तो लोग मरने लग जाएंगे, ठीक है। फिर biotechnology जब प्रखर रूप से आई वर्ल्ड में जब प्रखर रूप से आई तो इसने अध्ययन किया। इसने क्या देखा कि जो ह्यूमन इंसुलिन होती है ना, उस इंसुलिन के अंदर दो चेन होती है एमिनो एसिड की, एक चेन ए और एक चेन बी। एक चेन में 21 एमिनो एसिड होते हैं और एक चेन में, और ये दोनों चेन डाइसल्फाइड बॉन्ड द्वारा ऐसे आपस में जुड़ी रहती है। क्या रहती है? आपस में जुड़ी रहती है। इतनी चीजों को समझने के बाद अमेरिका की एक कंपनी थी जिसका नाम था Eli Lilly company. Eli Lilly. इस एली लिली कंपनी ने क्या किया, बाहर चेन ए और चेन बी बना ली, मतलब शरीर के बाहर ही, ठीक है, biotechnology के जरिए क्या बना ली, चेन ए और चेन बी, और इनका प्रोडक्शन करवा लिया ई कोलाई में डाल के कि भाई चेन ए की वृद्धि हो गई, चेन बी की वृद्धि हो गई, और फिर इनको डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़कर मानव इंसुलिन तैयार कर ली गई जिसका नाम था ह्यूमुलिन। ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्या नाम था? ह्यूमुलिन। और अब ह्यूमुलिन डायरेक्ट आदमी में डाल दो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो क्या किया था अमेरिका की एली लिली कंपनी ने कि चेन ए और चेन बी को बनाया biotechnology के जरिए, ई कोलाई जीवाणु में डाल के उसका प्रोडक्शन किया, फिर उसको आपस में जोड़ दिया दोनों चेन को, किसके सहारे? डाइसल्फाइड बॉन्ड के सहारे। अब जो इंसुलिन बनी उसको क्या कहा गया? ह्यूमुलिन। क्या कहा गया? और ये डायरेक्ट इंसानों में डालने लग गए, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं था। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही, ठीक है, बाकी का नेक्स्ट क्लास में। Thank you.